हलो बच्चो मेरा नाम है नितिश कुमार आप सभी का स्वागत करता हूँ यूट्यूब चैनल SSC अरीना में आज का जो हमारा टॉपिक होने वाला है ये होने वाला है SSC CHSL 2018 में पूछे गए स्पोर्ट्स से रिलेटिड कुश्चन्स आप सभी को पता है कि TCS जो है वो NTPC, Railway और SSC में ये कुश्चन्स पूछता रहता है कि कौन सा कप, कौन से खेल से संबंदित है या आपको कोई शब्द दे देगा और बोलेगा ये दिया गया शब्द, किस खेल से संबंदित है तो इस प्रकार के कुश्चन्स SSC, CHSL 2018 में जितने भी पूछे गए हैं वो सारा मैं यहाँ पर आपके सामने लेकर के आया हूँ, हम उसे पूरा कवर करेंगे और ये वीडियो बहुत इंपॉरंट है आपके लिए अगर आप SSC की तयारी कर रहे हैं 2019 में आपको जितने भी SSC के एक्जैम्स होंगे, स्पोर्ट से से रेलेटिड ये कुश्चन्स रिपीट होते हुए मिल सकते हैं तो वीडियो को प्लीज आप लोग एंड तक देखिएगा और उसके बाद मुझे बताईएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में कि आपको ये वीडियो कैसा लगा हमारा पहला कोश्चन है आजका, कि Caesar Cup किस खेल से संबंदित है, ठीक है तो Caesar Cup है आपका फुटबॉल से संबंदित, ये कुश्चन पहले भी कई बार आचुका है, रिपीटिड है, ठीक है Caesar Cup किस खेल से संबंदित है, फुटबॉल Next है हमारा कौन सा खेल, वैलोड्रोम में खेला जाता है ठीक है, यानि कि कौन सा खेल है, जो वैलोड्रोम में खेला जाता है आपको पता होना चाहिए कि वैलोड्रोम क्या होता है आप सभी अपने सैलफोन पे गेम खेल चुके होंगे, मुबाइल का या फिर mobile में game खेल चुके होंगे cycling का या motor biking का तो यहां कोने में इस तरीकी से map बना होता है रास्ता तो इसी प्रकार का एक रास्ता type का बना होता है जिसे velodrome कहा जाता है ये रास्ता थोड़ा तिर्चा होता है जिस पर cycle चलाई जाती है ठीक है तो velodrome अगर आपसे अगली बार पूछा जाएगा कौन से खेल से संबंदित है तो आप क्या जवाब देंगे cycling velodrome cycling में चलाया जाती है मतब cycling जो है वो velodrome में करवाई जाती है ठीक है अगला प्रशन है हमारा jab किस से संबंदित है J-A-B jab ये किस खेल से संबंदित है ये question आपसे पूछा जाए तो आप answer करेंगे boxing यानि कि मुक्के बाजी अब जड़ा देखिए कि jab होता क्या है अब आप ने देखा होगा boxing में कि यहाँ पे दो player होते हैं जब एक player दूसरे player के pass जा करके उसे punch करने की कोशिश करता है क्योंकि pass से punch काफी तेज लगता है तो दूसरा person क्या करेगा इसे काफी तेजी से धक्का देगा ताकि ये वाला person पीछे की तरफ हो जाए काफी speed में तो इसे ही कहा जाता है एक तरीके से jab पीछे धक्का बहुत जादा speed में देने की जो होती है move उसी को boxing में कहा जाता है jab तो उम्मीद है कि अगली बार जब भी आपसे jab पूछा जाएगा तो आप अंसर कर देंगे boxing अगला सब्द है हमारा cox किस खेल से संबंदित है बच्चों chsl में ही spelling error में भी cox आया था और काफी बच्चों ने इसे गलत वहाँ पे पूचा था कि जो गलत है उसे आप मार्क करें और कई बच्चों ने इसे गलत मार्क कर दिया था क्योंकि बच्चों ने coax cox जिसका मतलब होता है चापलूसी करना उससे relate कर लिया था ठीक है जबकि ये सही था तो उन बच्चों का गलत हो गया था आप देखिए coax का मतलब क्या होता है जो noca dog जो boat होती है इस तरीके से यहाँ पर बैट के चप्पू चलाता है उसी को एक तरीके से coax बूला जाता है ठीक है तो coax सब्द का संबंद किसे है noca dog से अब एक question है के noca dog यानि boat racing हमारे भारत के कौन से राज्य में होता है सबसे ज़्यादा famous है तो यह questions भी एक बार पूछा गया था और आप से दुबारा भी पूछा जा सकता है तो आप याद रखेंगे केरला केरला राज्य में boat racing एक त्योहार में होता है जो की काफी important है नो noca racing ठीक है यहनि boat racing अगला है बीब सब्द किस खेल से संबंदित है बीब क्या होता है बीब शब्द एक पन्ने पर छपे नंबर होते है तो बीब जो है वो running से संबंदित है आप सभी ने अपने cell phone में या फिर आपने TV पर देखा होगा जब running competition देखा होगा Olympic का या Asian game का तो वहाँ पर क्या होता है जो person होता है उसकी chest पर नंबर लिखा होता है इस तरीके से कागच चिपका पिन कर दिया जाता है उसके कोई नंबर लिखा होता है 88 या 78 इस तरीके से उस नंबर को ही कहा जाता है यानि कि उस कागच यानि कपड़े के टुकड़े को ही कहा जाता है बिब तो आप बिब को याद रखेगा अगली भार ताकि आप exam में कर पाएं अगला है tumble turn tumble turn किस खेल से संबंदित है तो आपका अंसर हो जाएगा तैरा की देखें swimming में जब एक side जाते हैं swim करते हुए तो जब दूसरी side से बहुत speedily turn लेना होता है जो जितना speedily turn लेगा उसको उतना ज़्यादा फायदा होता है इसी turn को बोलते हैं tumble turn ठीक है इसके अलावा एक शब्द और है जिसका नाम है butterfly एक बार question में पूछा गया था कि butterfly का संबंद किस खेल से है तो आपका अंसर हो जाएगा तैरा की आप सब भी जानते हैं कि butterfly के shape में ही तैरते हैं हाथों को आगे पीछे करके तो इसी लिए butterfly शब्द का जो संबंद है वो किस से आपका तैरा की से अगला प्रशन था कि tweedle शब्द किस खेल से संबंद दित है तो tweedle है आपका table tennis से देखे इस तरीके से table होता है table के बीच में net लगा होता है तो इसमें क्या होता है कि racket को थोड़ा तिर्शा करके मारते है उसे ही कहा जाता है tweedle तो अगली बार जब आप से पूछा जाए कि tweedle खेल का संबंद किस से है तो आप क्या बोलेंगे table tennis से अगला है हमारा address शब्द किस खेल से संबंद दित है तो address सब्द का संबंद है golf से देखे जब भी कोई golfer जो golf अपने हाथ में ले करके ball को मारने के लिए आता है तो उसे कहते है golf address उसको पूरा क्या कहते है golf address करना तो बस वहीं से आपका शब्द लिया गया है address तो address सब्द किस खेल में संबंद है आपका address गोल्फ में अगला शब्द है कि jamming का संबंद किस खेल से है तो jamming आपका lawn tennis से संबंदित है कैसे देखे उसमें होता क्या है lawn tennis आपको पता होगा हमारे देश में शान्याय मिर्जा खेलती है रोजर फेडरर नुवाक जोकविच महिस भूपती काफी prominent players है lawn tennis के तो lawn tennis में एक move होता है अपने racket को काफी तेजी से मारते है नीचे की तरफ तिर्चा करके ताकि ball अगले coat में जाए बिल्कुल नीचे की तरफ तिक है इस शब्द को jamming कहा जाता है lawn tennis में तो आप लोग इसे याद करिएगा एक दो बार repeat करके या फिर आप कहीं लिख लिजेगा इसे ताकि आप लोगों को revise करने में असानी हूँ next है हमारा derby trophy का संबंद किस scale से है तो derby trophy आप याद रखेगा घुड़ दौर अगली बार जब आप exam देने जाए तो cup और जो भी trophy है trophy के साथ जो terms होते हैं यूज किये जाते हैं शब्द खेल में उसको आप पूरी चरीके से याद करके जाएगा ये repeat होंगे ही होंगे तो derby trophy का संबंद कौन से खेल से है घुड़ दौर यानि कि horse racing से सीजर कप का संबंद भी football से ही था ठीक है अगला question है हमारा सुधी रमन कप एक दुवी वर्स ही है event कि स्खेल से संबंदित है देखे यहाँ पर आपसे cup का फिर पूछ दिया तो सुधी रमन कप आपका संबंदित है badminton से यह दुवी वर्स का मतलब होता है कि परते एक दो साल में इस सुधी रमन कप का आयोजन होता है जो कि badminton से संबंद दीत है ठीक है तो बच्चों यह हमारा वीडियो था जो कि बहुत important था आपके S.S.C. 2019 को ले करके और मैं Unacademy पे भी हूँ Unacademy पे मैंने S.S.C. CPO में जितने भी vocabularies पूछे गए थे उसको मैंने एक अलग से course बना के डाला हुआ है और ऐसे ही S.S.C. CHS.L में जितने पूछे गए थे वो भी डाला है इसके बाद जो C.Z.L. में पूछा गया था 2018 में मैं वो भी डालने वाला हूँ तो description box में link दिया होगा आपको ये app डाउनलोड करना है इसके बाद login करना है login करने के बाद आप मेरे description box में दिये गए link में चाहिए क्लिक करिए और मेरे videos को enjoy करिए और अपने vocabulary को boost करे क्योंकि previous year में आये वे चाहिए चीजें बहुत repeat होती है C.Z.L. का CPU का भी repeat हुआ था C.Z.L. और C.H.S.L. में इसलिए काफ़े important है तो video को आज यहीं रोकते हैं आप मेरे इस YouTube चैनल को subscribe कर लिजेगा अगर आपने अभी तक नहीं किया है तो वीडियो पसंद आता है तो इसे like कर लिजेगा चलिए वीडियो को यहीं कितम करते हैं आज का वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद